बालू जगह के बारे में सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि ये किस राज्य में है बालू स्थान? यह है हरियाणा राज्य में। और ये किस सभ्यता से संबंधित है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हड़प्पा सभ्यता से संबंधित है ये बालू स्थल हरियाणा में है। हड़प्पा सभ्यता से संबंधित। हड़प्पा सभ्यता को एक और क्या नाम देते हैं? सिंधु घाटी सभ्यता या सिंधु सरस्वती सभ्यता भी आजकल इसको बुलाया जाता है। और फ्रेंड्स इसी तरह बालू जैसे ही बहुत से 25 स्थलों को कवर कर चुके हैं इस चैनल पर। 25 स्थलों के वीडियो आपको मिल जाएंगे। मिताथल हो चाहे हरियाणा के जितने भी स्थल हैं सभी के सभी कवर कर दिए गए हैं। राखी गढ़ी, बनावली, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, धोलावीरा, सभी के सभी स्थल, तो वो वीडियोज भी आप जरूर देख लीजिए। पहला क्वेश्चन देखते हैं, बालू एक प्राचीन स्थल है, ये किस राज्य में है? कौन से राज्य में है? हरियाणा राज्य में। बालू हरियाणा के किस जिले में है? कौन से जिले में है? हरियाणा के कैथल जिले में। कैथल जिले में है, ये पॉइंट भी याद रखें। कैथल जिले में और कोई भी हड़प्पा सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है, ये ही है एक इम्पोर्टेंट स्थल। बालू स्थल की सबसे खास बात क्या है, क्या अवशेष यहाँ से मिले हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पूरे हड़प्पा सभ्यता में और कहीं भी लहसुन के प्रमाण नहीं मिले हैं। लहसुन को इंग्लिश में गार्लिक बोलते हैं। तो लहसुन के प्रमाण किस हड़प्पा सभ्यता स्थल से मिले हैं? उसका आंसर है बालू। बालू कैथल हरियाणा से लहसुन के प्रमाण सबसे पहले मिले हैं। इससे पहले इस हिस्से में लहसुन के प्रमाण कहीं भी नहीं मिले थे। दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया में सबसे पहले लहसुन के प्रमाण कहाँ से मिले? तो उसका आंसर है बालू कैथल। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। और ये जो लहसुन मिला है ये किस पीरियड का मिला है? मैच्योर हड़प्पन पीरियड, यानी परिपक्व हड़प्पा सभ्यता जब मैच्योर फेज में थी, यानी 2350 से 1750 के बीच में मैच्योर फेज में थी ये हड़प्पा सभ्यता। इससे पहले हड़प्पा पूर्व का काल बोला जाता है और इसके बाद का काल कहलाता है लेट हड़प्पन पीरियड या हिंदी में उत्तर हड़प्पा काल। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लहसुन के सबसे पहले प्रमाण कहाँ से मिले, तो इसका आंसर आपसे पूछा जाए तो इसका बालू रहेगा। और previous exams में पूछे हुए क्वेश्चंस भी इस वीडियो में कवर किए गए हैं, वो भी देख लीजिए आप, वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देख। ये यूपी पीएससी के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। बालू स्थल कहाँ पर है? सही से मिलान करना आपको, कहाँ पर है? हरियाणा में। मांडा स्थल कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में है। पादरी स्थल कहाँ पर है? गुजरात में है। हुलास स्थल कहाँ पर है? हुलास के बारे में सहारनपुर यूपी में है, सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में है ये। तो हुलास का वीडियो भी अपलोड कर रखा है, मांडा का भी, बालू का भी, पादरी का नहीं हुआ है, ये बाद में अपलोड हो जाएगा। ये गुजरात में है पादरी स्थल, गुजरात के रंगपुर, धोलावीरा और इन स्थलों के वीडियो अपलोड हो चुके हैं।
लोथल के अभी वीडियो अपलोड हो चुका है। हरियाणा पुलिस के एसआई के एग्जाम में 2018 में ये प्रश्न पूछा हुआ है। प्रश्न क्या है? दक्षिण एशिया में लहसुन की कलियों का सबसे प्रारंभिक प्रमाण खालिस्तान में पाया गया, जो परिपक्व हड़प्पा काल की है। तो ऊपर जो मैंने बताया वही पॉइंट लिखा हुआ है इसमें। तो कहाँ पर मिला ये? बालू कैथल हरियाणा में। बिराना भी हरियाणा में है, बेडाना भी बोल देते हैं इसको। यह है फतेहाबाद में सबसे प्राचीन स्थल, हड़प्पा सभ्यता का सबसे प्राचीन स्थल आपसे पूछा जाए तो बिराना बेडाना होगा। इसके पास में ही कुनाल एक स्थल है, बनावली भी इसी के पास में है। फतेहाबाद में तीन स्थल हैं ये। फरमाना एक स्थल है, फरमाना खास रोहतक। तो बालू सही आंसर रहेगा एक इसका। सन उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में किन के नेतृत्व में बालू स्थल का उत्खनन किया गया? तो किन के नेतृत्व में? डॉक्टर सूरजभान के नेतृत्व में बालू स्थल का उत्खनन किया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर में। डॉक्टर सूरजभान ने बहुत से हरियाणा में बहुत से स्थलों का उत्खनन किया है। कौन कौन से स्थल हैं वो? एक एक तो दौलतपुर, दौलतपुर इसमें शामिल नहीं किया, दौलतपुर है कुरुक्षेत्र में, दौलतपुर कुरुक्षेत्र, उसका भी उत्खनन डॉक्टर सूरजभान ने किया है। और है मित्ताथल भिवानी का और सीसवाल हिसार का। सीसवाल और हिसार में जो स्थल है मित्ताथल स्थल है इनका, और दौलतपुर कुरुक्षेत्र का स्थल है इनका। इनकी खुदाई उत्खनन किसने की थी? डॉक्टर सूरजभान ने। नेक्स्ट, डॉक्टर सूरजभान ने इकल्ले नहीं थे जिन्होंने मिलके इस स्थल की, बालू स्थल की खुदाई में इनका साथ किस किन्होंने दिया था? डॉक्टर सूरजभान के साथ मिलकर बालू कैथल का उत्खनन किसने करवाया था? जिम सेफर। और जिम जी सेफर इनका पूरा नाम है इनका। ये जो है जिम जी सेफर, ये कौन है? अमेरिकी पुरातत्ववेत्ता, अमेरिका के आर्कियोलॉजिस्ट हैं ये जिम जी सेफर। इन्होंने भी इनके साथ में काम किया इसके लिए। बालू स्थल कैथल हरियाणा से खुदाई में क्या क्या साक्ष्य मिले हैं? अन्य स्थानों से भी इसी तरह के सेम साक्ष्य मिले हैं, मैंने जितने वीडियो अपलोड किए हैं उनमें देखा है। लाल व स्लेटी रंग के मिट्टी के बर्तन यहाँ से मिले हैं, मिट्टी के खिलौने मिले हैं बच्चों के, कच्ची ईंटें मिली हैं। और ये 10 गुणा बीस गुणा चालीस सेंटीमीटर में ये इनका आयाम था। 10 लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई का आयाम था, 10 गुणा बीस गुणा चालीस। पशुओं की मूर्तियां यहाँ से मिली हैं, मनके मिले हैं खुदाई के दौरान, मनके हर एक स्थल से मिले हैं खुदाई के दौरान। हड्डी हड्डी के सुए मिले हैं।
खुदाई के दौरान। तो ये सब चीज़ें मिले हैं खुदाई के दौरान। और बालू के बारे में बुक्स में क्या क्या लिखा हुआ है वो और देख लेते हैं, सभी पॉइंट क्लियर हो जाएंगे इस स्थल से संबंधित आपके। बालू वर्तमान में एक छोटा सा गांव है, तो ये पॉइंट रख के ये कैथल हरियाणा का एक छोटा सा गांव है जो हरियाणा के कैथल जिले में स्थित है। सन उन्नीस सौ सतहत्तर में डॉक्टर सूरजभान एक अमेरिकी पुरातत्ववेत्ता जिम जी सेफर के साथ मिलकर इसकी खुदाई करवाई थी। और इसकी खुदाई का जो ये कार्य है ये पंद्रह चरणों में पूरा हुआ है, पंद्रह चरणों में पूरा हुआ। यहाँ से प्राप्त मकानों में कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया था, जिनका आकार दस गुणा बीस गुणा चालीस सेंटीमीटर या फिर आठ गुणा सोलह गुणा बत्तीस सेंटीमीटर था। कच्ची ईंटों से बनी एक दीवार इस नगर को घेरा गया था। कच्ची ईंटों की बनी हुई एक दीवार से इस पूरे नगर को घेरा गया था। वहाँ पर दीवार के अंदर जाने के लिए इसके पश्चिम भाग पर चढ़ने उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनाई गई थी। तो अंदर जाने के लिए भी सीढ़ियाँ बनाई गई थी इस स्थल में। यहाँ की खुदाई में जो बर्तन हमें प्राप्त हुए हैं उनमें ज़्यादातर का रंग लाल है, लाल रंग के बर्तन यहाँ से ज़्यादातर मिले हैं। तो चारों ओर चार दीवारी जो बालू स्थल में बनाई गई थी, ये लगभग हर एक हड़प्पाई स्थल से चार दीवारी चारों ओर बनाई गई थी। और ये किससे रक्षा करती थी? बाढ़ से रक्षा करती थी, इनकी जंगली जानवरों से रक्षा करती थी और भारी आक्रमणों से भी रक्षा करती थी। इस कारण से हर एक नगर के चारों ओर चार दीवारी यहाँ पर बनाई गई थी हड़प्पा सभ्यता के जितने भी स्थल हैं उनमें। इन बर्तनों को धूप में सुखाकर पकाया गया था। कच्ची मिट्टी के जो बर्तन बनाए गए थे उनको धूप में सुखाकर पकाया जाता था। इस तरह के बर्तनों में छिद्रदार बर्तन, बिक्कर, हत्थेदार प्याले, गोबलेट, साधारण तस तस्त्रियाँ और मटके मुख्य रूप से शामिल हैं। यहाँ की खुदाई में हमें मिट्टी से बने पशुओं की मूर्तियाँ, चूड़ियाँ, पहिए, खिलौने, गेंदें, हड्डी के सुए, सिलबट्टे, कीमती पत्थर, मनके और तांबे और अनेक प्रकार के उपकरण प्राप्त हुए हैं खुदाई के दौरान। हड़प्पा सभ्यता संबंधित ये हैं चार स्थल कुरुक्षेत्र में, इनका सेपरेट वीडियो अपलोड कर कर दिया जाएगा इसके बाद, वो भी ज़रूर देखें। फरमाना के बारे में भी वीडियो अपलोड कर दिया गया है। ये उल्लास स्थल का वीडियो है। बेडाना का वीडियो भी ज़रूर देखें, ये फतेहाबाद हरियाणा में है, सबसे प्राचीन स्थल है। मिताथल का वीडियो मिताथल भिवानी में है, इसका वीडियो भी ज़रूर देखें आप। और मिताथल के बारे में, मिताथल के बाद एक और प्रमुख स्थल है कुनाल, कुनाल है फतेहाबाद हरियाणा में। कुनाल का वीडियो भी आप ज़रूर देखें। और ये सीसवाल संस्कृति के बारे में पूरे डिटेल से इस वीडियो में सीसवाल स्थल के बारे में बताया है, ये वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। इस क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट्स में दीजिएगा। हड़प्पा सभ्यता की खुदाई के दौरान राजा के मुकुट की खोज कहाँ पर हुई है? बनावली, राखीगढ़ी, कुनाल या फिर अग्रोहा? तो फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद।